राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए 25 नवंबर को मतदान होंगे। इस राज्य की सभी 200 सीटों के लिए एक ही चरण में वोटिंग होगी। राजस्थान विधानसभा चुनाव का रिजल्ट 3 दिसंबर को घोषित किया जाएगा। ऐसे में कांग्रेस और बीजेपी यहां जीत के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं। पाँच साल सत्ता से बाहर रही बीजेपी ने यहां वापसी के लिए पूरी ताकत झोंक दी है। बीजेपी के कई स्टार प्रचारक यहां पार्टी के प्रत्याशियों के लिए सभाएं कर रहे हैं। इसी कड़ी में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ चुनावी सभा के लिए राजस्थान के तिजारा पहुंचे। उन्होंने यहां बाबा बालकनाथ के लिए वोट करने की अपील की और कहा कि तालिबान का उपचार बजरंगबली की गदा ही है। सीएम योगी ने चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि भाजपा के प्रत्याशी के रूप में बाबा बालकनाथ को उतारा है। इन्हें भी आप योगी की छाया ही समझें। हमने जो यूपी में किया वो बालकनाथ राजस्थान में करेंगे। अपराधियों के लिए बुलडोजर चलने में अब समय नहीं लगेगा। तिजारा में हम कोई जाति पाति नहीं देखें और भाजपा प्रत्याशी को जिताएं। अगर गलती से कांग्रेस सफल हो गई तो तिजारा भी तालिबान बन जाएगी और गुंडा राज खुलेआम होगा। उन्होंने जनसभा को संबोधित करते हुए आगे कहा कि गाजा में इजराइल तालिबानी मानसिकता को कैसे कुचलने का काम कर रहे हैं। एकदम निशाना मार मार के अराजकता, आतंकवाद, गुंडागर्दी सभ्य समाज के लिए कलंक है। जहां गुंडागर्दी और अराजकता के साथ वोट बैंक जुड़ जाती है तो पूरा सभ्य समाज उसकी चपेट में आ जाता है। आज भारत नए रूप में है। बता दें कि राजस्थान के अलवर से सांसद बाबा बालकनाथ मस्तनाथ मठ के महंत हैं। उनको राजस्थान का योगी भी कहा जाता है। यही वजह है कि इस बार उनको तिजारा से विधानसभा का टिकट दिया गया है। वहीं कांग्रेस ने इस सीट पर इमरान खान को उतारा है। मेवात का पूरा इलाका मुस्लिम बहुल माना जाता है, जहां मुस्लिम मतदाता निर्णायक भूमिका में हैं, इसलिए यहां पर इमरान खान की मजबूत पकड़ मानी जाती है। चुनावों से जुड़ी अपडेट जानने के लिए जुड़े रहिए DK News से।